हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका अपने channel all in one Gyan vlogs में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम शेयर करेंगे paneer laddu की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान है। जब भी कुछ मीठा खाने का मन हो, पर्व हो, त्यौहार हो, इस तरीके से आप paneer laddu घर पर एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये बेहद पसंद आएगा। जब कोई पर्व त्यौहार आता है तो उस समय मार्केट में मिठाइयाँ बहुत घटिया किस्म की आने लगती हैं, तो इसलिए इस समय पर्व में आप घर पर मिठाई इस तरीके से बना सकते हैं। यहाँ पर हमने दूध को रख दिया है बॉयल होने के लिए। इसे हम बीच-बीच में चलाते हुए पकाएंगे। दूध की आधा रह जाने तक पका लेंगे। जब तक हमारा दूध पक रहा है तब तक हम आगे का काम कर लेते हैं। यहाँ पर हमने पनीर ले लिया है। इसे हम इस तरीके से तोड़ लेंगे, पहले छोटे-छोटे पीसेस में कर लेंगे। अब इसको हम बारीक करेंगे हथेली से रगड़ रगड़ कर। इसे हमें चिकना करना है और ध्यान देना है यहाँ पर पनीर आप चाहे घर का बना हुआ लें या फिर मार्केट का, पनीर फ्रेश होनी चाहिए, ताज़ी होनी चाहिए। तो यहाँ पर हमारे जो लड्डू बनेंगे वो एकदम सॉफ्ट बनेंगे, मुंह में जाते ही वो घुल जाएंगे। इतने ज़्यादा सॉफ्ट और टेस्टी ये लड्डू बन करके घर पर तैयार होते हैं कि आपको खुद नहीं यकीन होगा कि इस लड्डू को आपने बनाया है। तो यहाँ पर दूध हमारा आधा रह गया है, आप देख सकते हैं। और पनीर को भी हमने अच्छी तरीके से मसल लिया है। अब इसे हम इसमें डाल देंगे। डाल देते हैं हम सारे पनीर को इसमें। हम यहाँ पर आधा किलो पनीर से बना रहे हैं। आप क्वांटिटी अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा रख सकते हैं। मिक्स करेंगे। इसी समय इसमें हम चीनी को भी ऐड कर देंगे। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। घर पे बन रही है मिठाई तो यहाँ पर चीनी भी कम ज़्यादा रख सकते हैं। इसे हम अच्छी तरीके से अब पकाएंगे सूखने तक सारी चीज़ों को। मीडियम फ्लेम पर पकाना है, बहुत हाई फ्लेम पर नहीं पकाएं, नहीं तो इसका कलर चेंज हो जाएगा। तो ये वाइट वाइट सी नहीं बनेगी, कलर चेंज ना हो ताकि लगे कि हाँ ये पनीर की मिठाई बनी हुई है। तो यहाँ पर जैसे ही ये पकना शुरू होगा इसमें से कुछ छींटे आने शुरू हो जाएंगे इस तरीके से। आप देख सकते हैं हमने ऊपर एक लिड लगा दिया है ताकि छींटे ऊपर ना आए। इसे चलाते हुए हमें पकाना है, बीच-बीच में हम चलाते रहेंगे। जैसे ही पाँच से सात मिनट होंगे छींटे अपने आप से बंद हो जाएंगे। यहाँ पर हमने केसर के धागे को दूध में भिगो कर रख दिया था। इसके दूध को हम इसमें डाल देंगे। इसमें कलर आधा इसका आ चुका है, आधा नहीं आया है। यहाँ पर केसर के धागे को हम इसमें नहीं डालेंगे, इसे हम डेकोरेशन में यूज करेंगे। लड्डू के ऊपर से हम डेकोरेट करेंगे।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसे चलाते हुए हमने पका लिया है, ये सूख गया है, एकदम से ड्राई नहीं करना है, अभी इसमें मॉइस्चर है। तो इस स्टेज पर हम इसमें डाल देंगे मिल्क पाउडर। अब इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और दो मिनट इसे भी हम इसके साथ भूनते हुए पकाएंगे। भून लेते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और आप हमारे सभी वीडियोज़ को आसानी से देख सकें। यहाँ पर हमने इसे मिक्स कर लिया है, आप देख सकते हैं। इसको आप दो से तीन मिनट चलाते हुए भूनेंगे, मिक्स करेंगे, खुद ब खुद ये मिक्स जो है पैन छोड़ने लगेगा, एक जगह आकर सेट होने लगेगा। इतना ही हमें इसे पकाना है, इससे ज़्यादा इसे हमें ड्राई नहीं करना है। अब हम इसे नीचे उतार दिए हैं। अब पूरी तरीके से इसे हम ठंडा होने देंगे, बीच-बीच में चला देंगे या फिर इसे फ़ैन के नीचे रख करके भी जल्दी से आप ठंडा कर सकते हैं। यहाँ पर इसे हमने ठंडा कर लिया है। अब एक चम्मच लेंगे, हाथ में थोड़ा सा हम घी लगाएंगे स्टार्टिंग में एक बार, उसके बाद इस तरीके से हम इसके लड्डू बनाएंगे। आप अपने मनपसंद साइज़ छोटी या बड़ी लड्डू बना सकते हैं या फिर आप चाहें तो इसे बर्फ़ी शेप में जमा कर कट कर सकते हैं। जिस तरीके से बर्फ़ी को जमा कर कट की जाती है, तो यहाँ पर हम आपको तोड़ कर दिखा रहे हैं। ये बहुत ही सॉफ्ट लड्डू बने हुए हैं, आपको यकीन नहीं आएगा कि इसे आपने घर पर बनाया है। तो एक बार इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये बेहद पसंद आने वाला है। कोई भी पर्व हो, त्यौहार हो या फिर कुछ मीठा खाने का मन हो तो बनाना तो एक बार बनता है। तो यहाँ पर इसी तरीके से सारे लड्डू को बना लेना है। हमने सारे लड्डू को बनाकर रेडी कर लिया है। अभी जो केसर के धागे हमने रखे हैं भिगोकर, इसके ऊपर से एक एक धागे को हम इस तरीके से लगा देंगे और जो इसका कलर इसमें आया है इसे भी हम इस तरीके से लगा देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मार्केट जैसा लड्डू घर पर बन कर के तैयार हो गया है। यहाँ पर नीचे आपको घेवर भी दिख रहा होगा। इसके पहले हमने घेवर की रेसिपी शेयर की है। घर पर बनाने का बहुत ही आसान तरीका, घेवर आप घर पर बिना मोल्ड के बना सकते हैं। तो इस तरीके से आपके पास अगर कोई डब्बा हो मिठाई का तो इसमें इस तरीके से रख देंगे, किसी को पता भी नहीं चलेगा कि इसे आपने घर पर बनाया है। लोगों को लगेगा कि इसे आपने मार्केट से लाया है। तो फ्रेंड्स, देखा ना कितना आसान है paneer laddu घर पर बनाना। दानेदार paneer laddu घर पर बनकर तैयार है। अब ये सर्व करने के लिए रेडी है। इस तरीके से आप घर पर इसे बना सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको बनाने का तरीका पसंद आया हो, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। तब तक के लिए thank you.